तो हां जी दोस्तों आज आपके लिए फिर से एक सिंप्लेक्स लेकर आ चुका हूं वो भी अफोर्डिवल प्राइस में तो सबसे वहले मैं इसका एड्रेस बता देता हूं तो इसका एड्रेस होने वाला है आपका गवाली शहर के अंदर है यह मुरेना रोड पर है ऐसकते मैं तकरा गया ओधिया और पार्किंग स्पेश पार्किंग स्काफी काफी डीरस टूलर पाहिक होगर आप्छ एंदर आपका लिविंग क्रूम में लिविंग रूम का साइज देख सकते हैं लग वाग 10-10 यह कमरा होने वाला है यहां से अब भनाएंगे यह आपका, यह आपका वेंटिलीशन के लिए यह विंडू देख सकते हैं स्लाइड विंडू है यहां से भी यहां से आ सकते हैं यह आपका फॉस्ट बेड्रूम है इसके साथ आपको एक आटेश बाशों मुल जाएगा तो आप देख सकते हैं इसका लगवा दस्वाई ग्यारा का साइज है इसका लगवा तो आप देख सकते हैं इसमें भी वोस्टे लिंग दिजाइन दिया है अच्छी सी अच्छे पॉलेटी की इधर भी एक विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए मन्दर रूम को वेंटिलेशन दर मिलता रहेगा औ आप देख सकते हैं काफी डीशन साइजर रूम का वह वाश्रूम का तो आप देख सकते हैं इनने दोनों आप सीधे कर लिए फिर बी अच्छी नहीं हो यहाँ पर आपको वाश्रूम और रूम का वेंटेशन आपको दोनों यहां से मिलता रहेगा यहाँ आपका इस वाले वाश्रूम से इधर का वी वेंटेलेशन मिलता रहेगा तो अपन चलते हैं सबसे पहले उपर चाथ यहां पर दो वोश्रूम मिलेंगे जरके नदर तो आप यहां देख सकते हैं यहां का सेकंड वोश्रूम है यहां पर इंडियन सीट दी गई है साफ सफाई करनी इधर तो गाफी और यहां पर भी एक वाश्रूम लगा हुगा है ठीक है और यहां पर भी ओपन इसका वेंटेलेशन तो आप देख सकते हैं यहां पर भी इस रूम का इधर से मिलता रहे हैं तो दोस्तों चलते हैं च्छत पर आजाए यह लगवाद को चीज दिखा तो यह अपके जीने जीने का लगवाद साइज लेगा तीन फिट का आज एक देख सकते हैं प्रॉपर रेलिंग लगा के दिए यह स्टील की रेलिंग आप देख सकते हैं चलो काफी बड़ी चाथ है यह मतलब अच्छी खाजी छोटी फैमिली के लिए काफी बड़ी चदी गई तो आप देख सकते हैं और आपको मैं सुसाइटी दिखा देता हूं आप आजी आपको सुसाइटी दिखाते हैं साथ से बहले यह आपकी गेटर सुसाइटी होने वाली है रोड वगर आप देख सकते हैं लगवागा आपको यहाँ पे लगवागा घर के सामने आपको लगवागा 20 से 25 फिट की रोड मिल जाएगी तो अपन वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और इसका एडर में फिट से बता देता ह तो मिलते हैं अगली वीडियो में जाहिन